तो दोस्तों देखिए, आपको अगर यूरिन में बदबू आती है, cloudy यूरिन है, बहुत गाढ़ा पेशाब आता है, पेशाब का रंग बदल गया है, दर्द होता है पेशाब करने में, पेशाब में जलन होती है, पेशाब के अंदर खून भी आता है, और अगर आपको बहुत तेज़ आपके flanks में जो kidney की जगह होती है, अगर यहाँ पे आपको शदीद दर्द होता है और जो दर्द आगे की तरफ आता है testicles में या penile body में या thigh की तरफ दर्द आता है, तो आप ये मान के चले कि आपको स्टोन है। अब अगर आपको स्टोन है तो डायग्नोस कैसे करें? डायग्नोस करने का बड़ा सिंपल तरीका है, आपको एक एक्सरे करना होगा। एक्सरे के यू भी करा के आप पता लगा सकते हैं। अल्ट्रासाउंड से बड़ी आसानी से सारी stones डायग्नोस हो जाती है, या आप सी टी एब्डोमेन करा के भी स्टोन का पता लगा सकते हैं। लेकिन कुछ stones ऐसे होते हैं जो एक्सरे में नहीं दिखते या अल्ट्रासाउंड में भी नहीं दिखते हैं। ख़ासतौर से यूरिक एसिड के stones इस तरह के होते हैं जो नहीं दिखते हैं, वो रेडियो ल्यूसेंट होते हैं। तो उसमें आपको एक नई जांच होती है जिसको आईवीपी या इंट्रावेनस पाइलोग्राफी कहते हैं। इसके ज़रिए आप इस बीमारी को डायग्नोस कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका डायग्नोसिस कंफर्म हो गया, अब बात आती है कि हम इसको निकालें कैसे। हालांकि हम पहले बात कर चुके हैं कि ये बनती कैसे है, तो जो कारण है स्टोन के बनने के उनको आपको एलिमिनेट करना पड़ेगा। और यहाँ पे हम बात करेंगे कि हम इसको निकाल कैसे सकते हैं फर्दर, जो stones ऑलरेडी हमारे शरीर के अंदर बन चुकी है। तो इसके लिए हम कुछ दवाइयों का सहारा लेंगे और अपना लाइफ स्टाइल चेंज करेंगे। तो सबसे पहली जो दवाई है दोस्तों वो होती है पत्थर चटा, जिसको ब्रोफाइलम के नाम से भी जाना जाता है। पत्थर चटा बहुत ही मशहूर और बहुत अच्छी दवाई है kidney stones को निकालने के लिए, ख़ास तौर से अगर ये स्टोन कैल्शियम ऑक्सलेट की है, क्योंकि ब्रोफाइलम के अंदर एक केमिकल कंपाउंड पाया जाता है जो कैल्शियम को और ऑक्सलेट को ब्रेक करता है, दोनों को अलग करने का काम करता है। और इसका एक जो कंपाउंड है वो ऑक्सलेट को अपने साथ मिला लेता है, कैल्शियम को रिलीज़ कर देता है। तो इसकी वजह से ये जो स्टोन है वो गलने लगती हैं या टूटने लगती हैं और बड़ी आसानी से ये stones बाहर निकल जाती हैं। अब इसको इस्तेमाल कैसे करें? ये सिंपल एक पौधा है, आप घर में उगा सकते हैं, अपने बगीचे में भी उगा सकते हैं और आप इसके पत्ते ला के आप यूज़ कर सकते हैं। तो रोज़ाना आप अगर कोई छोटा पत्ता है तो दो पत्ते और अगर बड़ा पत्ता है तो एक पत्ता इसका काफ़ी होता है। रोज़ाना बासी मुँह खाली पेट इसको चबाएं, चबा के खाएं, एक घंटे तक फिर कुछ भी ना खाएं और उसके बाद बहुत सारा पानी पिएं। फिर आप ब्रेकफास्ट और जो आपका नॉर्मल रूटीन खाना है वो खाते रहें। करीब डेढ़ से दो महीने में स्टोन निकल जाती है। उसके अलावा दोस्तों एक दवाई होती है कुल्थी, उसको पहाड़ी दाल के नाम से भी जाना जाता है। इस दाल को आप पहले धुल लें और या तो तांबे का बर्तन ले लें या फिर आप शीशे का गिलास ले लें या मिट्टी का बर्तन ले लें। उसमें इस दाल के कुछ तीन से चार चम्मच आप डाल दीजिए जो आपने दाल धुली थी, और इसमें गर्म पानी डाल के रख दीजिए, कुछ एक गिलास गर्म पानी डाल दीजिए और ढक के रख दीजिए सुबह तक के लिए। सुबह जब देखेंगे तो ये जो पानी का रंग है वो कुछ गुलाबी भूरे रंग का हो जाएगा। इसको छानें और पानी को आप पी लें। जो बाकी दाल या कुल्थी बची थी उसे फिर से एक गिलास गर्म पानी डाल दें और इसको फिर से ढक के रख दें और फिर शाम को छानें और इस तरीके से शाम को वो पानी जो छान के आपने निकाला था उसको पी लें और जो बाकी दाल या कुल्थी थी उसको फेंक दें। तो इस तरह से आप एक बार की दाल को दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको भी आप डेढ़ दो महीने इस्तेमाल करके kidney stone को निकाल सकते हैं। कोशिश करें कि कुल्थी और पत्थर चटा का एक साथ इस्तेमाल ना करें, क्योंकि एक ही दवाई से स्टोन निकल जाती है। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं एक से फ़ायदा नहीं आ रहा है तो दोनों को भी आप क्लब कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की देख रेख में करें तो बहुत अच्छा है। उसके अलावा दोस्तों कुछ एल्कलाइज़र जो दवाइयाँ होती हैं, क्योंकि जब एसिडिक मीडियम होता है तो वहाँ पे यूरिक एसिड के stones बनने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो उसके लिए आपको अगर आपका यूरिन का मीडियम बहुत ज़्यादा एसिडिक है, क्योंकि पेशाब में जलन भी होती है, तो आपको एल्कलाइज़र यूज़ करना पड़ता है। रिनाल का हिमालय का आता है और उसके साथ साथ आप दो दवाइयाँ हैं, एक नीरी दवाई आती है और एक सिस्टोन दवाई आती है। सिस्टोन भी हिमालय की दवाई आती है और मैं ये कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, दैट इज़ जो हम ट्रीटमेंट देते हैं लोगों को, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो एक कैप्सूल नीरी, दो टैबलेट सिस्टोन सुबह शाम रिनाल का सिरप के साथ अगर आप इस्तेमाल करेंगे लगातार डेढ़ से दो महीने, तो आपके जो निकलने वाले स्टोन हैं वो बड़ी आसानी से निकल जाएंगे, आपको परेशानी नहीं होगी। हाँ, अगर कुछ थोड़ा बड़ा स्टोन है, आठ दस एम एम का स्टोन है, तो जब निकलते समय आपको तकलीफ़ हो सकती है और आपको पता भी लग जाएगा कि स्टोन निकल गया है। उसके बाद आप अल्ट्रासाउंड करा के आप चेक करा सकते हैं कि आपका स्टोन का स्टेटस क्या है। अब बात करते हैं हम लाइफ स्टाइल चेंज करने की। लाइफ स्टाइल चेंज आपका डाइटरी हैबिट को चेंज करना है। तो ऐसी चीज़ें ना खाएं जिनमें ऑक्सलेट ज़्यादा होता है, जैसे पालक हो गया, टमाटर हो गया, बीन्स हो गए, इनको ना खाएं। और पानी बहुत ज़्यादा पिएं, जितना ज़्यादा आप पानी पिएंगे और अगर ऑक्सलेट कम खाएंगे तो कैल्शियम और ऑक्सलेट जब नहीं मिलेंगे तो कैल्शियम ऑक्सलेट के stones भी नहीं बनेंगे। तो आप स्टोन बनने से रोक सकते हैं और जो स्टोन बने हैं उनको अधिक पानी पीने से फ्लश आउट भी कर सकते हैं। दूसरा, आप अगर नॉन वेजिटेरियन हैं आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन अगर kidney stone बनने की टेंडेंसी है या आपको kidney stone है तो आप नॉन वेज खाना बंद कर दें किसी भी तरह का। और आप, क्योंकि जब आप नॉन वेज ज़्यादा खाते हैं, जब वो डाइजेस्ट होता है तो उससे प्रोटीन जब डाइजेस्ट होता है तो यूरिक एसिड बनता है, और यूरिक एसिड जब ब्लड के अंदर जाता है तो यूरिन के अंदर वो फिल्टर आउट होता है। तो फिर वही कारण होता है कि यूरिक एसिड के डिपॉजिट्स इकट्ठा होने शुरू हो जाते हैं kidney में, जिसकी वजह से kidney stones बन जाते हैं। तो आप पानी ज़्यादा पिएँ, नॉन वेज ना खाएँ, तो आप इन stones को बनने से भी रोक सकते हैं और जो बने उनको बाहर आसानी से निकाल भी सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आप सिट्रस फ्रूट्स का ज़्यादा इस्तेमाल करें, जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं जिनमें विटामिन सी या साइट्रेट ज़्यादा पाया जाता है, जैसे नींबू हो गया, संतरा हो गया, मौसमी हो गया। हाँ, उसमें आपको नमक और मीठा नहीं डालना, बिना नमक और मीठा डाले ही आप रोज़ाना लेमन जूस इस्तेमाल करेंगे तो लेमन जो है उसके अंदर जो साइट्रेट है वो भी कैल्शियम और ऑक्सलेट को अलग करने का काम करता है, तो ये स्टोन को गलाने का काम करता है। विटामिन सी भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो वो भी स्टोन के प्रोडक्शन को रोक देता है, तो इससे आपका स्टोन आसानी से निकल जाएगा। या अगर कोई दूसरी बीमारियां हैं जैसे डायबिटीज़ है तो ब्लड शुगर आप कंट्रोल करके रखें, हाइपर पैराथायराइडिज्म के पेशेंट है तो आपको ये कंट्रोल करना पड़ेगा, उसके लिए आपको अपने डॉक्टर से मिलना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप अपने stones को बड़ी आसानी से कुछ देसी नुस्खों से निकाल सकते हैं।
मगर आपको ये समझने की ज़रूरत है कि कब आपको इन दवाइयों को इस्तेमाल करना है और कब आपको सर्जिकल intervention की तरफ जाना है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट सारी जो स्टोन्स हैं वो सिर्फ दवाइयों से नहीं निकल सकती हैं। नाइन्टी परसेंट स्टोन्स दवाइयों से निकल जाती हैं, लेकिन जो दस परसेंट स्टोन है उसके लिए आपको सर्जिकल intervention की ज़रूरत पड़ेगी। तो जब आप अल्ट्रासाउंड करा के देखेंगे और उसमें अगर आपके kidney के अंदर स्टोन अगर ऐसी जगह आ गई है जो आपके यूरिन को बाहर नहीं निकलने दे रही और वो यूरिन या पेशाब आपकी kidney में इकट्ठा होने लगा है, जिसको हाइड्रोनेफ्रोसिस के नाम से जानते हैं, तो ये खतरे की घंटी है। आपको इस समय डिसीजन ले लेना चाहिए कि आपकी kidney पे प्रेशर ना पड़े, हाइड्रोनेफ्रोसिस ना हो और जल्दी से यूरिन बाहर निकले, क्योंकि ये जो यूरिन इकट्ठा हुआ है kidney के अंदर वो kidney को नुकसान पहुंचाता है। और अगर लगातार तीन महीने तक हाइड्रोनेफ्रोसिस रहता है और आपने इस स्टोन को वहाँ से नहीं हटाया, रास्ते को नहीं खोला, तो फिर आपका kidney डैमेज हो सकता है और यहाँ तक कि आपको शायद kidney को निकालने की ज़रूरत भी पड़े। तो दोस्तों, बहुत लोग दावा करेंगे कि हम हंड्रेड परसेंट kidney stones को निकाल देंगे बिना surgery के, ये फैक्ट है, नाइन्टी परसेंट निकल जाएंगी, लेकिन दस परसेंट केसेस में रिस्क हो सकता है। तो अल्ट्रासाउंड ज़रूर करा लें अपना ट्रीटमेंट को, इलाज को शुरू करने से पहले। तो अगर आपका स्टोन पेशाब नहीं रोक रही है तो आप बिना ख़तरे के, बिना डरे ये जो सारी चीज़ें ऊपर बताई हैं इनको इस्तेमाल करें। और अगर इस पेशाब रुक रहा है तो बिना देर किए यूरोसर्जन, यूरोलॉजिस्ट को मिलें और इस स्टोन को बाहर निकलवा लें। अब हम बात कर लेते हैं कि फिर surgery अगर करानी है तो surgery कितनी तरह की हो सकती है। तो डिपेंड करता है कि स्टोन है कहाँ पे। अगर kidney के अंदर स्टोन है तो उसका कुछ और इलाज है। अगर वो यूरेटर, जो एक नली होती है kidney और पेशाब की थैली के बीच में, जो नीचे ब्लैडर होता है यूरिनरी, उसको यूरेटर कहते हैं। अगर वहाँ पे स्टोन फंसी है और जो बहुत दर्द करती है स्टोन तो उसका कुछ और इलाज है, और अगर ब्लैडर के अंदर है तो उसका कुछ और इलाज है। तो अगर kidney के अंदर स्टोन है तो उसके लिए एक नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर होता है, यानी कि उसमें कुछ चीरा लगाने की ज़रूरत नहीं होती, जिसको एस डब्ल्यू एल या शॉक वेव लिथोट्रिप्सी के नाम से जाना जाता है। इसमें कुछ वेव्स दी जाती हैं, कुछ एक तरह की रेज दी जाती हैं स्टोन को तोड़ने के लिए, और ये स्टोन टुकड़ों में तोड़ जाती है। दो तीन सेटिंग में ये स्टोन टुकड़े हो के पेशाब के रास्ते निकल जाती है। डिपेंडिंग ऑन, क्योंकि ये डिसाइड करना होता है यूरोलॉजिस्ट को कि क्या ये प्रोसीजर किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन तो नहीं है। उसके अलावा एक जो बहुत आम और बहुत सेफ प्रोसीजर है, इसको कहते हैं पी सी एन एल। इसका मतलब होता है परकुटेनियस नेफ्रोलिथोटोमी। इसमें सिंपल एक की होल surgery होती है, एक ही इंसीजन दिया जाता है। इस इंसीजन के अंदर kidney के पास इंसीजन दे के वहाँ अंदर तक चला जाता है सर्जन, और उसी में सारे इंस्ट्रूमेंट डाल के उस स्टोन को तोड़ देते हैं, और एक इंस्ट्रूमेंट से उसको लिथोक्लास्ट से तोड़ तोड़ के छोटे छोटे टुकड़ों में फिर इसको स्टोन्स को बाहर निकालते रहते हैं, फ्लश आउट करते रहते हैं।
ये दूसरा तरीका होता है। लेकिन अगर स्टोन आपके यूरेटर के अंदर है तो वहाँ पे प्रोसीजर होता है यू आर एस, जिसको यूरेट्रोस्कोपिक रिमूवल ऑफ स्टोन के नाम से जाना जाता है। पेशाब के रास्ते से एक यूरेट्रोस्कोप, छोटा सा एक स्कोप होता है, वो अंदर डालते हैं, उसी के अंदर कुछ इंस्ट्रूमेंट जाते हैं और उस स्टोन को पकड़ के या टुकड़े में तोड़ के निकाल लिया जाता है इस स्कोप के थ्रू, और बाद में वहाँ पे एक डीजे स्टेंट डाल दिया जाता है। ये डीजे स्टेंट वहाँ पे दो हफ्ते तक रहता है और फिर इस डीजे स्टेंट को दो हफ्ते के बाद निकाल दिया जाता है। डीजे स्टेंट इसलिए डालते हैं कि जो यूरेटर है ये चिपक ना जाए आपस में, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी स्टोन था, स्टोन निकलेगी तो वो चिपक सकता है, तो उसको रोकने के लिए वहाँ पे एक डीजे स्टेंट फिट कर दिया जाता है और दो हफ्ते बाद स्टोन को भी निकाल दिया जाता है। उसके बाद एक और एडवांस टेक्निक होती है जिसको आर आई आर एस के नाम से जाना जाता है, जिसको हम रेट्रोग्रेड इंट्रारीनल surgery के नाम से जानते हैं। तो इससे भी kidney के stones को बाहर निकालते हैं। ये थोड़ी एडवांस टेक्निक है, इंस्ट्रूमेंट काफ़ी महंगा होता है, तो ये surgery थोड़ी सी महंगी हो जाती है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बता दें कि अगर आपको किस तरह के वीडियो देखने हैं, और अगर ये पसंद आया हो तो शेयर करें दोस्तों को, फैमिली को, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन दबा के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। धन्यवाद।